PREVIOUS YEAR QUESTION DISCUSSION में आज का question, with reference to the usefulness of the by products of sugar industry, which of the following statement is or are correct. जो उप उत्पाद है शर्करा उद्योग के, शर्करा उद्योग के, शुगर इंडस्ट्री के, उसके जो उप उत्पाद है उसकी उपयोगिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार। Bagasse can be used as biomass fuel for generation of energy. बगासी जो है वह जैवमात्र ईंधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। बगासी क्या होता है? फाइब्रस मटेरियल जो शुगर इंडस्ट्री में जो है लास्ट में उप उत्पाद के तौर पर बचता है। Next, molasses can be used as one of the feedstocks for the production of synthetic chemical fertilizer. जो आपका विस्कस पदार्थ सा निकलता है, काला काला सा, वो है आपका मोलासेस। इस क्वेश्चन को करने के लिए पता होना चाहिए। फिर है molasses can be used for the production of ethanol. अगर मोलासेस शुगर इंडस्ट्री का है तो ऑब्वियस सी बात है उसमें क्या होगा, एथेनॉल का कंटेंट होगा। अगर वह बाई प्रोडक्ट निकल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है उसमें कुछ ना कुछ एथेनॉल होगा, तो वह इसके लिए यूज हो ही सकता है। थर्ड तो सही है ही, थर्ड सही है तो आप इसको हटा सकते हो, ये होगा ये होगा। अब बगासी हम कई बार GEOGRAPHY में पढ़ते हैं, अब यहां से आंसर सी और वन, पर एग्जाम में फ्लो में बहते हुए आप इसको भी सही मान लोगे। मोलासेस, एक्चुअली मोलासेस का उपयोग एज ए स्वीटनर के तौर पर होता है, फूड एडिक्टिव के तौर पर होता है। अब यहां पूछा synthetic chemical fertiliser, synthetic chemical fertiliser है तो आपको नाइट्रेट, पोटेशियम इस तरह की क्वालिटीज चाहिए, बट क्या जो ऑलरेडी आपका एथेनॉल है उसको ब्रेक करके आप उसका यूज कर सकते हो, वो सोचना है। अगर एग्जाम में मुझे ये क्वेश्चन पूछता तो इस सेकंड के कारण मैं लीव करता, ऑल्दो मुझे वन एंड थ्री के कारण ऑप्शन मैंने सी और डी को क्लोज कर दिया है, बट यहां पर डिफिकल्टी हो रही। और एग्जाम में आप लोगों ने भी अभी इसका आंसर डी ही सोचा होगा, बट वो डी नहीं, इसका आंसर सी वन एंड थ्री। इसका उपयोग सिंथेटिक केमिकल फर्टिलाइजर के तौर पर नहीं होता, बिकॉज एज ए वो रॉ मटेरियल नहीं है जिसका उपयोग आप पोटेशियम नाइट्रेट या एच एन ओ थ्री इनके लिए उपयोग करो, इसलिए सेकंड रॉन्ग है। यहां पर आंसर इसका one and three. Simple but tough है। अगर एग्जाम में आता है तो आप आंसर जो है वन टू थ्री तीनों ही चूज करोगे। Next question, in India the steel production industry requires the import of, ये ये नहीं पूछ रहा कि इंपोर्ट किसका, जो स्टील प्रोडक्शन है उसके लिए जो है उसके लिए किसका आप आयात करते हो। Saltpetre, शोरा, rock phosphate, shell phosphate, coking coal, कोककारी कोयला। कोकिंग कोल तो हमें वैसे ही पता है, पहले भी हमने क्वेश्चन किया था। कोकिंग कोल का हम क्या कर रहे हैं, इंपोर्ट, हाई ग्रेड कोल, तो सी तो होना ही चाहिए। अब यहां से अगर हमें इन दोनों में से एक का भी पता लग जाए हम आंसर कर देंगे। पर अगर हिस्ट्री पढ़ी है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, तो आपको कहीं ना कहीं साल्ट पीटर का रेफरेंस मिलता है, पोटेशियम नाइट्रेट, वो इंडिया में है, तो वह इंडिया में है तो इसका नहीं चाहिए। अब यहां पर हमें ये चाहिए कि क्या स्टील प्रोडक्शन में इन दोनों का उपयोग होता है क्या, उस थिंकिंग से भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं। परंतु हिस्ट्री से अगर आपने शोरा सुना है, वो इंडियन पास्ट में बहुत यूज होता था, तो ऑलरेडी आप कह सकते हो कि वह ऑलरेडी इंडिया में है, why will require the import. तो वहां से अगर आप इन दो में से एक को भी कट कर दोगे, क्योंकि मोस्ट अप्रोप्रिएट चुनना है, तो आप सी मार्क कर दोगे, नहीं करोगे तो फिर आपको डी चुनना होगा। वैसे रॉक फॉस्फेट का हम इंपोर्ट करते हैं, बट स्टील जरूर नहीं कि इसका उपयोग यहां पर स्टील इंडस्ट्री में हो ही हो। यहां पर आंसर है सी, कोकिंग कोल, क्योंकि साल्ट पीटर आप हटा दो, अगर इसके बारे में नहीं भी पता है तब आप आंसर चूज कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आप लोगों को जवाब देना है कि नहीं आते हुए इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, क्योंकि कई लोग सोच सकते हैं कि 2016 में पूछा था और 2016 में एक चर्चा में था, तो उस समय हमें करंट पता होना चाहिए था, बट यहां पर लैंग्वेज ऐसी इस क्वेश्चन की, अभी तक जो आपने सीखा है, अभी तक जो थिंकिंग डेवलप की है, उससे क्वेश्चन हो सकता है। कोशिश कीजिए, क्या आंसर होगा, क्या यहां हिंट दिया हुआ है। क्वेश्चन है व्हाट इज और are the purpose of purposes of district mineral foundation, जो है जिला खनिज प्रतिष्ठान, उसका पर्पज। क्वेश्चन आएगा तो आप में से कई तो लोग ये कहेंगे आता ही नहीं। ऑप्शन देखिए, promoting mineral exploration activities in mineral rich district, जो मिनरल रिच जिले हैं वहां पर मिनरल को एक्सप्लोर करने वाली गतिविधियों को बढ़ावा देना, मान लो हो सकता है। सेकंड है protecting the interest of the person affected by any mining operation, जो माइनिंग ऑपरेशन से लोग प्रभावित हैं उनके हितों का संरक्षण। Authorising the state government to issue licence for mineral exploration, राज्य जो सरकार है उनको खनिज खोज के लिए लाइसेंस निर्गत करने के लिए अधिकृत करना। अब देखिए टू और थ्री कॉन्ट्रडिक्टरी है, एक तरफ आप वेलफेयर की बात कर रहे हो, दूसरी तरफ जो है आप वेलफेयर की बात नहीं कर रहे हो, क्योंकि यहां से जो है, यहां से फर्स्ट से वेलफेयर को नुकसान हो रहा है, सेकंड से आप वेलफेयर कर रहे हो। क्या इस तरह का सेम ऑब्जेक्टिव हो सकता है क्या? क्योंकि अगर आप यह करोगे तो यह कहीं ना कहीं प्रभावित हो।
और फाउंडेशन है, फाउंडेशन का काम क्या होता है? आप फाउंडेशन क्यों लेआउट करते हो? अगर ये डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन है तो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन इसको नाम दे देना चाहिए था, कुछ और देना चाहिए था। डिस्ट्रिक्ट मिनरल एजेंसी, एजेंसी का काम होता कि वह कुछ ना कुछ उत्पादित करवाए, बट फाउंडेशन है तो कहीं ना कहीं उसका ओरिएंटेशन वेलफेयर की तरफ रहेगा। अगर आप ऐसा सोचते हो तो आपकी जो पहले वाली थिंकिंग है, आप वन एंड टू कॉन्ट्राडिक्टरी एक साथ नहीं होगे, इससे तो ए हटा दोगे, डी हटा दो। और यह सोच पाते हो कि फाउंडेशन है तो काम वेलफेयर का होना चाहिए, तो आप यह कह सकते हो दो तो होगा ही होगा। ऑटोमेटिक थ्री भी नहीं आता तो थ्री हटा दोगे, आंसर बी आएगा। दूसरी सोच, authorising state government to issue licence for mineral exploration. आपके पास मेजर है, माइनर मिनरल है, माइनर मिनरल का अथॉरिटी स्टेट गवर्नमेंट के पास। क्या कोई भी अपना अधिकार क्षेत्र दूसरों को देगा? नहीं देगा। अगर वह अधिकार क्षेत्र देता तो हम सिक्सटीन में अगर आप पेपर दे रहे होते तो वह बहुत ज्यादा ही वो डिबेट का मुद्दा होता। और भारत सरकार कभी ऐसा नहीं चाहेगी कि वो अपने अधिकार, आप भी कभी ऐसे नहीं चाहोगे आप अपने अधिकार किसी और को दो, तो वह हो ही नहीं सकता। वैसे भी यहां हटा दो। और वैसे भी अगर ये होता जब पार्लियामेंट से कोई लॉ जो है यहां से पारित होता या लॉ में अमेंडमेंट होता एमएमडीआर बिल में, तो वह भी चर्चा में रहता। उस सोच से भी आप तीन को हटा सकते हो। इस तरह आप इस ऑप्शन पर अराइव करोगे। ये एक अप्रोच है क्वेश्चन को टैकल करने की, इस अप्रोच को आपको सीखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, Which of the following is or are the possible consequence of heavy sand mining in river beds? जो आपके बालू खनन होता है उसका क्या संभावित परिणाम है? ऑप्शन देखिए, आंसर आएगा। Decrease salinity in the river, pollution of ground water, lowering of the water table. Select the correct answer using the code given below. बालू माइनिंग करते हो तो क्या होगा? क्या पानी का इन्फिल्ट्रेशन होगा कि नहीं होगा? ये बह जाएगा। फिर बालू खनन करते हो तो सलिनिटी, लवणीयता बढ़ेगी कि घटेगी? यहां पर एक एक पॉइंट पर फोकस करो। डिक्रीज्ड पॉल्यूशन यह तो होगा ही होगा, सुनते ही हो।
लोवरिंग ऑफ वाटर टेबल, यह सोच सकते हो कि वाटर का फ्लो ही हो जाएगा, इन्फिल्ट्रेशन नहीं होगा, तो ये होगा। तो इस थिंकिंग से आप बी और डी पे अराइव कर जाओ। अब यहां पर सोचना, यहां पर ये क्या होता है, न्यूज पेपर में सामान्यतः ही पढ़ते हो, इंक्रीज्ड न कि डिक्रीज्ड, हटाया जाएगा, आंसर आएगा बी। इस तरह आपको आंसर करना, इस तरह ये क्वेश्चन अटेम्प्ट होना। हम GEOGRAPHY के अंतिम चरण में है और होप कि वह GEOGRAPHY से आपकी थिंकिंग बनी होगी। और कुछ लास्ट के क्वेश्चन है उसको डिस्कस करके हम एनवायरनमेंट की तरफ मूव ऑन करेंगे। और यहाँ से ये भी पता लगा होगा कि UPSC कैसे क्वेश्चन पूछता है। जब PRELIMS में उसका फोकस जो है फिजिकल पर है, आपकी सोशियो इकोनॉमिक GEOGRAPHY भी, GEOGRAPHY पर भी है, मैपिंग पर भी है, पर मैपिंग में कहाँ पर है, करंट पर। होप कि थिंकिंग डेवलप हुआ होगा और आप उसी अकॉर्डिंग जो है अपने आप को आगे बढ़ाएंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए and subscribe to the channel and click on the bell icon, ताकि जो भी अगर हो तो आपको नोटिफिकेशन जो है पता लग जाए। Thank you.